हेलो फ्रेंड्स, ये है हमारे Dry chutney week challenge का सेकंड वीडियो और ये सेकंड वीडियो में हम देखेंगे कैल्शियम रिच चटनी। तो कैल्शियम रिच चटनी हम किससे बनाएँगे पता है? करी लीव्स से। बस ये आप 10 से 20 रुपए में बना सकते हो कि जैसे करी लीव्स 10 से 20 रुपए में आ जाते हैं, कभी कभी तो हम फ्री में भी लेके आते हैं। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम इसे कैसे बनाना है ये देखते हैं। तो ये CurryleavesChutney बनाने के लिए ना मैंने क्या किया है, गैस चला लिया, उस पर रख दिए एक कढ़ाई और कढ़ाई थोड़ी सी गर्म हो जाने के बाद ना हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा ऑयल। ज़्यादा ऑयल नहीं डाल डालना है। अगर ज़्यादा ऑयल ऑफकोर्स डालोगे तो हमारी जो चटनी है वो ऑयली बनेगी और हेल्थ के लिए वो अच्छा नहीं होगा। तो हम ऑयल को ना मीडियमली ऐसे थोड़ा गर्म कर लेंगे, ज़्यादा नहीं करना है। और इसके बाद हमने हमने इसमें ऐड कर दिए है करी लीव्स यानी कि kadi patta. इस करी पत्ते को ना मैंने अच्छे से धो कर फैन के नीचे सुखा लिया है और ये अच्छे क्लीन करी पत्ते हमने इसमें डाल दिए। इसके पत्ते ही डालने हैं हमें इसमें। और इसको ना अच्छे से क्रंचीनेस जब इसमें आ जाए ना तब फ्लेम को ऑफ कर देना है गैस के, यानी कि इसका पूरा मॉइस्चर निकाल लेना है। और जैसे ही आपको ऐसा लगेगा मॉइस्चर निकल गया है तो गैस बंद कर दीजिए और इसमें ऐड कर दीजिए red chilli powder. Red chilli powder के बाद आप इसमें ऐड कर सकते हैं हींग। हींग ऑप्शनल है लेकिन हींग is very healthy for our health. उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे सॉल्ट और ये ऐड कर देने के बाद ना अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है। इन तीनों चीज़ों से ना बहुत अच्छा स्वाद आ जाएगा, इसमें टेस्ट आ जाएगा। और इसके बाद इसका मेन इंग्रेडिएंट हम इसमें डालेंगे जो इसमें लाएगा एक क्रंचीनेस, एक सरप्राइज, जो है तिल यानी कि सेसमे सीड्स। इसे हमें कुछ रोस्ट वोस्ट करके नहीं डालना है, बस ऐसे ही डाल देना है। और इसे ना अब ठंडा करने के बाद ही आप तिल डालना, क्योंकि इसकी अगर, अगर गर्मा गर्म में ही इसे हमने ऐड कर दिया ना तो इसकी पूरी क्रिस्पी क्रंचीनेस चली जाएगी। तो ये, ये ठंडा होने के बाद ना इसे अच्छे से ऐसे स्मैशर से स्मैश कर लीजिए, मतलब इसको थोड़ा पतला पतला करना है। मतलब जब इसे खाओगे ना आप तो कोई गले में वगैरह नहीं अटकेगा। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी मिला सकते हो, पूरा ऐसे मिक्सर में ग्राइंड कर सकते हो, लेकिन उससे पूरा पाउडर बन जाएगा तो वो अच्छा नहीं होगा, या फिर हाथ से कर सकते हो। तो ये हमारी चटनी यहाँ पे रेडी है और मैंने इसे सर्व कर लिया है। कितनी अच्छी बनी है और बहुत सस्ती बनती है। जो हम ना कैल्शियम के लिए गोली या फिर कुछ भी टॉनिक्स वगैरह लेते हैं ना, वो लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये चटनी आप एक बार घर पे बना के देखो, सबको अच्छी लगेगी। तो कैसी लगी आज की वीडियो ज़रूर बताना। और एक बात, इस चटनी को ना आप 15 से 20 दिन तक ना अच्छे से एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हो, यानी कि इसे ज़्यादा बार बनाने की ज़रूरत नहीं। 20 दिन तक तो ऐसा कुछ नहीं होता। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आज की वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना, घर पे ट्राई करना वो भी कमेंट में ज़रूर बताना, और जो हमारा वीक चल रहा है ना उसके लिए और भी कुछ आइडियाज़ देना कमेंट्स में। सो, ये वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छे लगे ना तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल भी ना भूलना। तो मैं मिलती हूँ आपसे कल।